Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे National Income, राष्ट्रीय आय के बारे में। राष्ट्रीय आय क्या होती है और इसको किस तरीके से निकाला गया था, राष्ट्रीय आय का फॉर्मूला आज के समय में क्या यूज़ होता है, ये सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग समझेंगे किसी भी मार्केट में Law of Demand क्या कहता है, किसी भी मार्केट में डिमांड कब बढ़ती है, प्राइस से उसका कैसा रिलेशन है। फिर हम लोग जानेंगे लॉ ऑफ सप्लाई को भी, जब भी हम लोग सप्लाई बढ़ाते हैं किसी चीज़ की तो प्राइस पे क्या इफेक्ट होगा, डिमांड पे क्या इफेक्ट होगा, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे। इसके बाद हम लोग समझेंगे पोर्टर के फाइव फोर्स एनालिसिस। ये किसी भी मार्केट के परमानेंट फोर्सेस होते हैं जो किसी भी मार्केट को कंट्रोल करते हैं। जब भी कोई भी पर्सन किसी बिजनेस को ओपन करता है या किसी बिजनेस को ऑपरेट करता है तो उनको इन पांच फोर्सेस का मार्केट में हमेशा सामना करना पड़ता है। अगर कोई भी अपने बिजनेस को आगे लेके जाना चाहता है तो इन्हीं फोर्सेस को उसको कंट्रोल करना होता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मार्केटिंग के क्वेश्चंस के लिए पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। So Porter's five force analysis को हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग जानेंगे Reserve Bank of India, जो हमारे भारत का केंद्रीय बैंक है। Reserve Bank of India Bharat की मॉनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करता था 2016 तक। इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसको आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चलिए अब हम लोग समझते हैं राष्ट्रीय आय क्या होती है। देखिए, लास्ट वीडियो में हम लोग ने जीडीपी के बारे में समझा था, जीएनपी के बारे में समझा था और जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट को भी समझा था। जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट में मैंने आपको बताया था कि जब भी गवर्नमेंट किसी भी कंपनी को सब्सिडीज़ देती है तो सब्सिडीज़ और टैक्स को हम लोग सब्सिडीज़ को हमेशा ऐड करते हैं और टैक्स को माइनस करते हैं। इससे क्या होता है, हमको ये पता चल जाता है कि जो भी कंपनी प्रॉफिट कमा रही है वो कितना कमा रही है मार्केट से। तो जैसे कि जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट होता है, उसी तरीके से हम लोग जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, जो मैंने लास्ट वीडियो में समझाया है, जीएनपी एट फैक्टर कॉस्ट निकालते हैं, जिससे हम लोग को ये पता चल जाता है कि जितने भी हमारे इंडिया में गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही हैं उनसे हमको कितना पैसा आया। ये जो टोटल पैसा होता है वही कहलाता है राष्ट्रीय आय। जिस तरीके से किसी भी फैमिली की टोटल इनकम होती है, जितने भी उसके मेंबर्स हैं वो कुछ ना कुछ पैसा कमाते हैं, तो सभी की अगर हम लोग आय को जोड़ देते हैं तो सबकी आय जोड़ने से क्या होता है, हम लोग को फैमिली इनकम पता चल जाती है। उसी तरीके से राष्ट्रीय आय में हम लोग कोशिश करते हैं कि इंडिया में जितने लोग भी जितना पैसा कमा रहे हैं उसको हम लोग जान सकें। तो टोटल हमारे करेंसी का जो एक्सचेंज है वो कितना होता है, टोटल मनी या मॉनेटरी जो हमारी वैल्यू है वो हम लोग कितना जनरेट कर सकते हैं, वो हम लोग जानते हैं अपने National Income से।
देखिए, National Income से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो इन सभी फैक्ट्स को हम लोग देखते हैं। सबसे पहला फैक्ट है कि National Income को सबसे पहले एस्टिमेट किया गया था 1876 में। किसने एस्टिमेट किया था? दादा भाई नौरोजी ने। इसके बाद National Income को दोबारा से एक साइंटिफिक प्रोसीजर से एस्टिमेट करने की कोशिश की गई 1931 में। डॉक्टर वी के आर वी राव ने एक साइंटिफिक प्रोसीजर अपनाया था 1931 में National Income को निकालने के लिए। बट ये जो दोनों प्रोसीजर थे ये बिल्कुल अप्रोक्सीमेट डाटा को रिप्रेजेंट करते थे। इनके डाटा को उतना ज़्यादा ट्रूथफुल नहीं माना गया, उतना ज़्यादा इन पे बिलीव नहीं किया गया कि ये प्रोसीजर जो है National Income का वो सही है। इसलिए जब हमारे कंट्री का इंडिपेंडेंस हो गया तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1949 में एक कमेटी को बनाया, National Income Committee. So National Income Committee को ये काम दिया गया कि अब राष्ट्रीय आय का एक सही प्रोसीजर बनाया जाए जिससे भारत की जो National Income है हम लोग उसको बिल्कुल एक्यूरेट फॉर्म में जान सके। तो इस कमेटी ने पूरे 2 साल लगाए अपनी फर्स्ट रिपो-, रिपोर्ट को प्रस्तुत करने में। 1951 में National Income Committee ने अपने सबसे पहले रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत की। इसीलिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि भारत की पहली एक कंप्लीट रिपोर्ट National Income पे कब आई थी, तो उसका आंसर होगा 1951। बट जिस कमेटी ने इसको प्रस्तुत किया था उसका गठन कब हुआ है, तो वो हुआ है 1949 में। तो ये दोनों क्वेश्चन कई बार आता है, बहुत ही बार बच्चे कंफ्यूज करते हैं कि 49 आंसर होगा कि 51। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान से इसको समझ लीजिए, ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे ही पूछे जाते हैं। इसके बाद आप लोग को ये बात ध्यान रखना है कि जब इस रिपोर्ट को प्रस्तुत किया गया उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो हमारा सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है इसको बनाया 2 मई 1951 को। फिर क्या हुआ, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन तब से अब तक हमारा जो National Income है कंट्री का उसको एस्टिमेट करता आ रहा है। National Income लगातार इसी इंस्टीट्यूट के द्वारा एस्टिमेट की जाती है। एक पॉइंट आप लोग और ध्यान रखिए, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन का नाम चेंज कर दिया गया, इसका नाम होगा इस वक्त सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। सो ये सभी फैक्ट National Income से रिलेटेड इंपॉर्टेंट थे। चलिए अब हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। चलिए अब हम लोग समझते हैं Law of Demand और लॉ ऑफ Supply क्या होता है। देखिए, आप सभी लोग ने हमेशा अपने लाइफ में भी महसूस किया होगा, जब भी किसी चीज़ का प्राइस हम लोग मार्केट में बढ़ता हुआ देखते हैं तो हम लोग उन चीज़ों की क्वांटिटीज़ को हमेशा कम कर देते हैं।
जब भी अगर हमारा कोई काम, अगर पहले हम दो चीज़ों से इस्तेमाल करते थे और वो चीज़ें सस्ती थी, जैसे बचपन में भी अगर आप लोग चॉकलेट खाने जाते थे तो चॉकलेट आप लोग हमेशा वो खरीदते होंगे जिसमें आपको ज़्यादा चॉकलेट्स मिल जाएं। सपोज आपके पास फिफ्टी रुपीज़ हैं तो आप हमेशा कोशिश करेंगे, कोई भी बच्चा कोशिश करेगा कि वो दस चॉकलेट खरीद के लाए, बल्कि वो ये कोशिश नहीं करता है कि उसको दस रुपए की पाँच चॉकलेट मिले। तो जब भी किसी चीज़ का प्राइस इंक्रीज हो जाता है तो हम लोग उसकी डिमांड को कम कर देते हैं। डिमांड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है क्वांटिटी ऑफ गुड, जो भी क्वांटिटी ऑफ गुड खरीदी जा रही है वही होती है उसकी डिमांड। तो अगर कोई भी कंपनी अपने प्राइस को इंक्रीज कर देगी तो उसकी डिमांड घट जाती है। बट कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं जिफेन गुड्स। जिफेन गुड्स ऐसे होते हैं जिनका प्राइस बढ़ता है तो उनकी डिमांड बढ़ जाती है। जैसे आप लोग ने कई बार देखा होगा कि जो ब्रेड है या पोटैटो है, ये सभी लोगों को हर एक चीज़ के लिए चाहिए। ब्रेड लोग खाते हैं, पोटैटो हर एक वेजिटेबल में यूज़ होता है। तो इनको क्या होता है, जब भी इनकी प्राइस बढ़ जाएगी तो लोग ये सोचते हैं कि इसके पहले इसकी प्राइस और बढ़े, हम लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा खरीद लेते हैं क्योंकि ये रेगुलर यूज़ होने वाली चीज़ है। प्लस दूसरी चीज़, अगर अगर ब्रेड का प्राइस बढ़ रहा है तो वीट का प्राइस भी बढ़ गया होगा। तो जो लोग रोटी खाना पसंद करते हैं वो लोग रोटी खाने से ज़्यादा अगर उनको महंगा पड़ रहा है तो वो लोग क्या कोशिश करेंगे कि हम लोग ब्रेड को खरीदें और ज़्यादा क्वांटिटी में खरीदें। तो जिफेन गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं जिनकी डिमांड प्राइस बढ़ने के साथ बढ़ जाती है। तो Law of Demand जो है वो जिफेन गुड्स पे अप्लाई नहीं होता है। इसी तरह होता है हमारा law of supply. Law of supply क्या होता है, जब भी हम लोग किसी भी चीज़ की सप्लाई मार्केट में बढ़ाते हैं, जैसे कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट को बहुत ज़्यादा ढेर सारा उसका सप्लाई किसी भी मार्केट में कर देती है। जैसे आप कपड़ा खरीदने गए, आपको कहीं पे एक ही कंपनी का ढेर सारा कपड़ा मिलता जा रहा है, तो क्या हुआ, आपने अपने कंपटीशन को मार्केट में बढ़ा दिया, हर जगह आप ही का कपड़ा दिख रहा है, तो आपकी सप्लाई इंक्रीज हो गई। बट जब ज़्यादा सप्लाई हो गई तो लोग उसको वैल्यू कम देने लगते हैं। तो जब हर जगह दिख तो रहा है तो कंपटीशन आपकी चीज़ें बिकेंगी ज़्यादा, बट क्या होगा, वो कम प्राइस पे बिकेंगी। तो ऐसा तब किया जाता है जब कंपनी अपने रन को, अपने ऑपरेशंस को अच्छा करना चाहती है, जब वो चाहती है कि उसको डे टू डे लाइफ में पैसा आता रहे, तब ज-, वो जानबूझ के अपने सप्लाईज को बढ़ाती है ताकि उसका जो नाम है वो बढ़ जाए, उसका कंपटीशन मार्केट में बढ़ जाए, भले उसको अपना प्राइस कम करना पड़े। या फिर आप ऐसे भी मान सकते हैं कि अगर कंपटीशन मार्केट में इंक्रीज करेगा तो उस चीज़ की प्राइस हमेशा कम करनी पड़ती है, तभी कंपटीशन इंक्रीज कर सकता है, नहीं तो कंपटीशन आप नहीं बढ़ा सकते जब तक आप प्राइस को किसी चीज़ के कम नहीं रखेंगे दूसरे वैल्यू के कंपैरिजन में। I hope ये जो दोनों लॉ है आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझते होंगे। आप लोगों को बस यही ध्यान रखना है कि जिफेन गुड्स जो होते हैं उन पे Law of Demand काम नहीं करता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं पोर्टर के ऐसे पांच फोर्सेस जो किसी भी मार्केट को कंट्रोल करते हैं। जब भी कोई भी बिजनेस किसी मार्केट में उतरता है तो यही वो फाइव फोर्सेस हैं जो एक परमानेंट फोर्सेस की तरह उस मार्केट को कंट्रोल कर रहे होते हैं। कोई भी इंडस्ट्री अगर अपना प्रोडक्ट बनाएगी तो सबसे पहले वो इन्हीं पांच फोर्सेस को समझती है। किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के पहले इन पांच फोर्सेस को समझा जाता है। मार्केटिंग का जो हमारा सिलेबस है dfccil का, उसके लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस रेज हो सकते हैं, इसको आप लोग ध्यान से समझिए। सबसे पहली चीज़ है कंपिटेटिव राइवलरी। इसमें क्या होता है, जब भी हम लोग कहीं पे भी अपना प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि क्या हमारा जो सप्लायर है, जो हमारे प्रोडक्ट को सप्लाई करेगा, या फिर हमारा बायर, वो क्या दूसरे के प्रोडक्ट को भी उठा सकता है। अगर एक साथ उसने सेम टाइप के दो प्रोडक्ट को उठा लिया, जैसे कि एक कंपनी है कोका कोला, एक है पेप्सी, तो अगर एक ही सप्लायर कोका कोला के भी प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है और वो साथ में पेप्सी के प्रोडक्ट को भी डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, तो जिन जिन शॉप्स वो हमारे प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करेगा वहां पे क्या होगा, डायरेक्ट कंपटीशन इंक्रीज हो जाएगा दो प्रोडक्ट के बीच में। तो हमको हमेशा ये देखना होता है कि क्या हम ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हैं जो सप्लायर्स कहीं और से नहीं उठा सकते हैं। अगर हम इंडिया के मार्केट को कैप्चर करना चाहते हैं तो क्या वो प्रोडक्ट कहीं और भी बन रहा है, या जहाँ पे हम बेच रहे हैं क्या वहाँ पे वैसे सप्लायर्स पहले से वो काम कर रहे हैं। इन सभी चीज़ों को इंडस्ट्रीज पहले समझती हैं। सबसे पहले वो अपने प्रोडक्ट को वहीं उतारती हैं जहाँ पे वो प्रोडक्ट अभी तक नहीं पहुँचा है। तो सप्लायर्स और बायर्स की पावर को यहाँ पे समझा जाता है। डायरेक्ट कंपटीशन जो सबसे पहले इंक्रीज होता है वो सप्लायर की वजह से होता है। फिर क्या होता है, नेक्स्ट पॉइंट है सप्लायर की पावर, जो हमने ऊपर अभी डिस्कस किया कंपिटेटिव राइवलरी में कि सप्लायर अगर पहले से ही किसी कंपिटेटिव राइवलरी के सप्लाई को वो सप्लाई कर रहा है तो हमारा जो कंपटीशन है वो मार्केट में डायरेक्टली एक ही बार में इंक्रीज हो गया, तो हमारा प्रोडक्ट क्या होगा, कम बिकेगा। तो सप्लायर पावर एक तरीके से सप्लायर की पावर को शो कर रहा है। सेकंड पॉइंट वो शो करता है कि अगर सप्लायर हमारे प्रोडक्ट को, ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ हमारा प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा डिमांड में आ जाए और सप्लायर उसको सप्लाई ही ना करे। पहले केस में क्या हो रहा था कि सप्लायर दो लोगों के प्रोडक्ट को एक साथ सप्लाई कर रहा था तो कंपटीशन इंक्रीज हो रहा था। बट अगर हमारी डिमांड ज़्यादा है और अगर सप्लायर हमारे प्रोडक्ट को सप्लाई ही ना करे, अगर वो ये हमसे बोले कि आपकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, हम आपके प्रोडक्ट सप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि हमको मार्जिन नहीं मिल रहा है आपके प्रोडक्ट पे, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अपना प्रोडक्ट लॉन्च करने के बाद भी पूरे तरीके से फंस जाएंगे। तो सप्लायर की पावर को हमेशा घटाने की कोशिश की जाती है। इसमें क्या होता है कि अगर कोई भी बायर को अगर ज़्यादा से ज़्यादा सप्लायर मिलेंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को और भी कई सारे सप्लायर के थ्रू लॉन्च कर सकते हैं। बट अगर मार्केट में सप्लायर ही कम है, किसी भी मार्केट में डिस्ट्रीब्यूटर ही कम है किसी एक प्रोडक्ट का, जो सप्लायर्स हैं वो किसी और प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, हमारा प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते, तो क्या होगा, हम डिमांड होते हुए भी अपना प्रोडक्ट नहीं बेच पाएंगे। तो सप्लायर की पावर हमेशा रिड्यूस करने की कोशिश की जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा सप्लायर्स क्रिएट किए जाते हैं। कंपनीज खुद कई सप्लायर्स को क्रिएट करती हैं, वो नहीं चाहती कि पहले से जो मार्केट में सप्लायर्स हैं वही हमेशा से सप्लाई करते रहें, क्योंकि डिमांड होने पे भी अगर प्रोडक्ट नहीं पहुंचा तो बहुत ही लेट हो जाएगी। इसी तरह जो हमारी नेक्स्ट पॉइंट है वो है बायर के पावर के बारे में। बायर देखिए क्या कर सकता है। अब क्या है, अगर आप अपने प्रोडक्ट के प्राइजेस को अगर आप डाउन ले जा सकते हैं तो आप क्या करेंगे, जो मार्केट है आप उसको कंपटीशन उसमें आप इंक्रीज कर सकते हैं। बट अगर आपका कोई राइवलरी इसी चीज़ को डायरेक्टली कंपटीशन इंक्रीज करे अपना प्राइस कम करके, तो बायर की पावर क्या होती है, बायर उसके पास चला जाएगा जिसका प्राइस कम है। तो इंडस्ट्री हमेशा ये देखती है कि हम जिस प्रोडक्ट को लॉन्च कर रहे हैं कहीं हम उसका प्राइस ऐसा तो नहीं रख रहे हैं कि जो बायर की पावर है, जो बायर हमसे सामान खरीदने वाला है वो हमारा सामान खरीदना ही ना चाहे। तो हमेशा ये सारी चीज़ें जो है मार्केट में हमेशा के लिए रहती हैं। तो बायर के पावर को हमेशा एक कंपनी समझती है जब भी वो अपने प्राइस को तय करती है किसी भी प्रोडक्ट का। इसी तरह जो होता है फोर्थ पॉइंट, वो होता है थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन। जैसे मान के चलिए आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जिसका जो कॉपी है, जैसे आप लोग चाइना में जानते हैं कि हर एक चीज़ की कॉपी बना दी जाती है, कोई भी ओरिजिनल चीज़ें वो लोग उठाते हैं और उसकी कॉपी बना देते हैं। इंडिया से वो लोग लेके जाएंगे एक गणेश जी की मूर्ति, दिवाली की लाइट्स, और चाइना में लेके जाके उसकी सेम कॉपी बना देंगे बहुत ही सस्ते दाम पे। तो इससे क्या होता है, आपके प्रोडक्ट को अगर कोई ईजिली कॉपी कर सकता है तो आपका प्रोडक्ट फ्यूचर में काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगा। अगर आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं, आपके सॉफ्टवेयर का कोई क्रैक्ड वर्जन निकाल दे तो सारे लोग फ्री का क्रैक्ड वर्जन ही यूज़ करना चाहेंगे, वो लोग आपका सॉफ्टवेयर खरीदेंगे ही नहीं। तो इस तरह की चीज़ों को हमेशा कंपनी कोशिश करती है कि अपने प्रोडक्ट की जो ओरिजिनल वैल्यू है उसको दिखा सके कि हमारा जो ओरिजिनल प्रोडक्ट है वो कितना अच्छा है। जब भी आप मोबाइल्स खरीदते हैं, हेडफोन्स खरीदते हैं, आप हमेशा देखते होंगे कि जो कॉपीड है, फर्स्ट कॉपी जो होती है हेडफोन्स की या पेन ड्राइव्स की जो फर्स्ट कॉपी होती है वो बहुत ही सस्ते रेट में मिलती है। तो इससे क्या होता है, कंपनीज को बहुत ही घाटा होता है। तो हमेशा कंपनीज क्या करती हैं, वो ये शो करती हैं कि हमारा जो ओरिजिनल हेडफोन है या जो हमारा ओरिजिनल बैटरी है, हमारी ओरिजिनल बैटरी चार्जर है, ये सारी चीज़ें हमेशा हम लोग को हेल्प करेंगी एक ओरिजिनल वैल्यू को दिखाने के लिए। तो इंडस्ट्री इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखती है।
फिफ्थ जो हमारा थ्रेट है, जो हमारा फिफ्थ फोर्स है, वो है किसी भी न्यू एंट्री का। जैसे आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, आपके प्रोडक्ट को कोई भी नया इंसान समझ गया कि ये मार्केट में चलने वाला है। अब आप क्या करेंगे, आप तो पहले से वो प्रोडक्ट बेच रहे हैं, बट अगर कोई नया इंसान आ गया तो अब क्या है, अगर वो आपके मार्केट को कैप्चर कर सकता है, अगर उसके अंदर ये पॉसिबिलिटी है। जैसे कि एक एग्जांपल आप समझिए कि एक एयरटेल था और एक जियो था। तो एयरटेल पहले से ही डाटास को दे रहा था, फोर जी डाटा को सबसे पहले एयरटेल देना स्टार्ट किया था, फिर बीएसएनएल भी देता था। तो फोर जी डाटा जो है वो एयरटेल देता था, बट वो बहुत ही हाई रेट्स पे देता था। बट जियो अचानक से पूरे मार्केट में घुस गया, पूरे मार्केट को कैप्चर कर लिया। तो न्यू एंट्री का जो कंपटीशन है ये पूरे तरीके से चीज़ों को चेंज कर सकता है, क्योंकि जब भी स्टार्टअप्स खोले जाते हैं तो वो किसी एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट को लेके ही बनाए जाते हैं। उनके पास एक बहुत ही अच्छा प्लान होता है और जो भी लोग स्टार्टअप्स खोलते हैं वो उसी प्रोडक्ट के लिए डेडिकेटेड होते हैं। बल्कि जो इंडस्ट्रीज पहले से काम कर रही है वो कई प्रोडक्ट बनाती हैं। तो अगर किसी नए स्टार्टअप ने आपके पूरे प्रोडक्ट को चेंज कर दिया, उससे भी अच्छा प्रोडक्ट मार्केट में ले आए। जैसे कि आप देखते होंगे सैमसंग का मोबाइल पहले आता था, अब रेडमी, एम आई ये सब के मोबाइल्स आते हैं। तो रेडमी, एम आई ने क्या किया, न्यू एंट्री ली मार्केट में और इतने ज़्यादा फीचर दे दिए कि जो मैक्सिमम यूज़र्स हैं आज के समय में इंडिया में, वो एम आई का फ़ोन्स यूज़ करते हैं, वो चाइनीज़ फ़ोन्स को यूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें क्या है, फीचर्स ज़्यादा हैं। तो थ्रेट ऑफ न्यू एंट्री यही होता है, जब भी कोई ऐसा स्टार्टअप खोलता है जो डेडिकेटेड हो कम्प्लीटली एक ऐसे फीचर को लाने के लिए जो आप अभी तक नहीं दे पाए हैं, तो ये मार्केट से आपके पूरे पोजीशन को चेंज कर सकता है। देखिए ये जो पांच फोर्सेस हैं ये परमानेंट फोर्सेस हैं। इस तरह के और भी फोर्सेस होते हैं। अगर कंपनी का जो ग्रोथ रेट है इंडस्ट्री का वो बहुत ज़्यादा हो रहा है तो क्या होगा, मार्केट में उसकी वैल्यू बढ़ेगी, लोग उसकी चीज़ों पे ज़्यादा विश्वास करेंगे। फिर क्या होगा, अगर गवर्नमेंट इंटरवेंशन आपके कंपनी पे ज़्यादा हो गया, गवर्नमेंट आपकी चीज़ों के पीछे पड़ गई या आपके लिए नई नई रूल्स लाने लगी, तो आप क्या है अपने प्रोडक्ट को उस तरीके से अब वैसी उसकी जो डिमांड है या उसकी वैल्यू थी वो आप नहीं क्रिएट कर पाते हैं। गवर्नमेंट आपके लिए अगर दस रूल ले आती है कि आपको ये चीज़ें फॉलो करनी है, तो आप कोई ऐसा अगर फीचर पहले देते थे, अब वो फीचर अगर आप ना दे पाएँ, जैसे कि ट्विटर पे आजकल जो आप देख रहे हैं गवर्नमेंट इतना बैन लगा रही है सोशल मीडिया पे, तो अब जितनी भी सोशल मीडिया कंपनीज है अब ये काम नहीं कर पाएंगी। तो अब क्या होगी, उनकी मार्केट वैल्यू कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। इसी तरह एक होता है टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन।
टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन, कोई भी एक कंपनी अगर ऐसा टेक्नोलॉजी ले जो आपने आज तक सोचा भी नहीं था, जैसे जियो ने 4G का LTE technology लेके आए, तो वो टेक्नोलॉजी पूरी तरीके से मार्केट को कैप्चर कर ली और एयरटेल का मार्केट टूट गया। तो इस तरह की जितनी भी फोर्सेस हैं ये काम करती हैं किसी भी मार्केट में जब भी कोई भी प्रोडक्ट उतारा जाता है। चलिए अब हम लोग जानते हैं Reserve Bank of India के बारे में। देखिए, Reserve Bank of India ऐसा एक बैंक है जिसमें कोई भी अपना अकाउंट नहीं खुलवा सकता, बट ये इंडिया का सेंट्रल बैंक है। सेंट्रल बैंक और नेशनल बैंक में आप लोग कंफ्यूज नहीं करिएगा। इंडिया में एक ही सेंट्रल बैंक है जो केंद्र सरकार के अंडर आता है, जो कोई भी पीएसयू एक्ट से नहीं बना है, ये कोई कंपनी नहीं है जिसका प्रॉफिट कमाना उद्देश्य है। ये एक ऐसा बैंक है जो देश की नीतियों को डायरेक्टली इम्प्लीमेंट करता है। जो हमारे देश की मौद्रिक नीति है, जो हमको पैसा छापना है, हमको कितना पैसा कब छापना है, हम एक साथ तो सारा पैसा नहीं छाप छाप देंगे कि सबको अमीर बना दें। तो किस तरीके का हमारे कंट्री में काम हो रहा है, किस वक्त कितना पैसा छापना है, ये सारी चीज़ों को डिसाइड करता है Reserve Bank of India. Reserve Bank of India को 1934 के एक्ट से लाया गया था। Reserve Bank of India act 1934, इसको जो है काम करना, इसका जो ऑपरेशन है वो स्टार्ट हुआ था 1 अप्रैल 1935 में। ये दोनों फैक्ट बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए। इसका एक्ट आया था 1934 में, और अगर आपसे पूछे कि Reserve Bank of India कब से काम कर रहा है तो आप लोग को हमेशा टिक मारना है 1935 पर, क्योंकि ये दोनों ईयर बिल्कुल अगल बगल हैं। तो बच्चों को बहुत बार कंफ्यूजन होता है कि शायद 1934 से ही काम कर रहा है, बट ऐसा नहीं है। फिर Reserve Bank of India के बारे में एक बात और समझिए, Reserve Bank of India का जो राष्ट्रीयकरण है, इसको देश का सबसे सेंट्रल बैंक कब बनाया गया है, तो ये बनाया गया 1949 में 1 जनवरी से। 1 जनवरी 1949 से Reserve Bank of India देश का केंद्रीय बैंक बन गया, जो सारे मौद्रिक नीति को देश की कंट्रोल करता था। Reserve Bank of India में टोटल 21 बोर्ड मेंबर होते हैं और एक इनका गवर्नर होता है। तो 21 बोर्ड मेंबर प्लस एक गवर्नर, तो टोटल कितने मेंबर होते हैं? 22। Reserve Bank of India के जो इस वक्त गवर्नर है वो है Shaktikanta Das ji. Reserve Bank of India हमारे भारत की मौद्रिक नीति को 2016 तक कंट्रोल करता था, बट जब मोदी जी की गवर्नमेंट आई तो उन्होंने Reserve Bank of India के जो पावर्स है उनको चेंज करने की कोशिश की गई। इसके ऊपर बहुत बार बवाल हुआ था कि जो Reserve Bank of India है वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, उसको सरकार चेंज नहीं कर सकती। बट 2016 के बाद से Reserve Bank of India के पास पूरे राइट्स नहीं है कि कब कितना पैसा छापना है, कब नहीं छापना है। ये सारे डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट भी ले सकती है। Plus Reserve Bank of India को जो भी उसका पहले से पैसा जमा है, जो उसके रिजर्व में है, उसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट निकाल सकती है। ये सारे पॉलिसीज़ को चेंज कर दिया गया। तो Reserve Bank of India की जो पावर है 2016 से थोड़ी कम हो गई। अभी Reserve Bank of India अभी भी मॉनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करता है, बट इसमें गवर्नमेंट जो है वो फुल पावर इसको नहीं देती है, थोड़ा बहुत पावर अपने पास भी रखी है। प्लस आप लोग को एक बात और ध्यान रखना है, अगर आपसे कभी क्वेश्चन आ जाए कि हमारे देश की फाइनेंशियल पॉलिसी को कौन कंट्रोल करता है, तो आप लोग को ये बात ध्यान रखना है कि मॉनेटरी पॉलिसी को कंट्रोल करता है आरबीआई और फाइनेंशियल पॉलिसी को कंट्रोल करता है फाइनेंस मिनिस्ट्री। चलिए बच्चों, आई होप ये सारे पॉइंट आपको बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। इस लेक्चर से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप टेलीग्राम चैनल या कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video. जय हिंद।